फालो विल्कम फ्रेंड्स पिछले कुछ वीडियो में हमने बाइ डिफॉल्ट आप दुकान का नाम कैसे प्रिंट करोगी जैसे आपके दुकान का नाम है तो बिल पर आपके दुकान का नाम कैसे आजाएगा यहां कुछ लोग प्रेडित या कैश इस तरह की चीजे बिल पर करके देना चाहते हैं अगर उधार माल बेशते हैं तो क्रेडिट और कैश माल बेशते हैं तो कैश में मो लिख करके और बिल प्रिंट करना चाहते हैं तो इस तरह की चीजों को हमने सेल्स बाउचर में बताया था लेकिन यह पर्चेस में कैसे होगा इसके लिए अभी तक क purchase को ले करके है अगर आप कोई purchase करते हो ठीक है regarding business तो उसमें आप credit पर purchase कर रहे हो या cash में purchase कर रहे हो या फिर आप अपने दुकान का ही नाम देना चाहते हो तो यह कैसे हो पाएगा ठीक है तो चलिया यह देखते हैं किसको कैसे करेंगे ठीक है तो सबसे पहले आपको क्या करना है पूर से F12 की प्रेस करना है F12 तो जैसे ही F12 प्रेस करेंगे तो यह configuration में आ जाएंगे configuration में आने के बाद आपको क्या करना printing option पे चले जाना है यहां से पी प्रेस करना है तो जैसे पर हमें चले जाना है purchase transaction में ठेक है यहां से purchase transaction में चले जाए यहां पर purchase voucher में ही हमें changing करनी है यहां पर subtitle में भी मैं कर देता हूं दश्चाइन in institute ओके और यहां से Ctrl A प्रेस करता हूं अब चलते हैं एक entry बनाते है और देखते हैं यहां से accounting voucher में आगे purchase voucher में आगे यहां पर supplier के invoice number डाल दिया है यहां पर आजाएगा creator पार्टिकल लेजर तो यह आयूस creator हमने लगा दिया यहां पर आजाएगे यहां पर purchase account का लेजर आएगा आप यहां पर keyboard purchase कर रहे हैं और चाट keyboard purchase कर रहे हैं कीमत चपन रुपए तो यह यहां पर आ गया अब दूसरा item जो भी है उसको ले लीजिए जैसे यह जावा की book है तो यह बुक है यह ले लिता हूं और असी book और हम purchase कर लेते हैं तो बारसों की एक book उसके बाद python की book देख लेते हैं तो python की book भी हमें purchase करनी है 10 book है हमारे पास और 50 book और purchase करना है यह कीमत 2000 है तो यह ले लिया हमने और इसको अब enter प्रेस करते हुए accept करा लेते हैं यहां से यह accept करा लिया हमने अब इसको print करना है ठीक है तो print करने के लिए यहां से मैंने setting कर रखे यह मेरे में save करने के साथ ही यह directly print करने के लिए बोलता है तो यह यहां से bill number के नाम से इसे save कर देता हूँ और desktop पे save करूँगा यहां से इसको close करूँगा और यहां से double click करके इसे open कर लूँगा जैसे यह open करेंगे तो कुछ यह इस तरीके के format में आएगा यहां पर देख सकते हैं the sign in institute सब्टाइटल यह print होकर आ रहा है ठीक है यह देख लीजिए आप देख सकते हैं आप